हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GS from basics में। और आज हम लेके आए हैं 27 दिसंबर 2022 के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। साथ ही हम बात करेंगे इनके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में भी। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, नेपाल के नए प्रधानमंत्री का नाम क्या है? तो नेपाल के नए प्रधानमंत्री जो बने हैं वो बने हैं पुष्प कुमार दहल, यानी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। तो ऑप्शन बी इसका हमारा राइट आंसर हो गया पुष्प कुमार दहल। और इन्हें जो शपथ दिलाई है वो यहाँ की राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी द्वारा शपथ दिलाई गई है। तो इनका नाम सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और इन्होंने जो हराया है वो शेर बहादुर देउबा को हराया है, क्योंकि इनसे पहले ये यहाँ के प्रधानमंत्री थे। और इन्हें जो इनके विधायक थे उन्होंने मतलब इनके जो मंत्रिपरिषद था तो उसने कहीं ना कहीं इनसे समर्थन वापस ले लिया और इन्हें समर्थन दे दिया पुष्प कुमार दहल को, और ये बने अब नेपाल के नए प्रधानमंत्री। अब नेपाल अगर देखा जाए तो भारत और चीन के बीच में नेपाल एक बफर स्टेट का काम करता है, तो इसी कारण अगर देखा जाए नेपाल काफ़ी ज़्यादा फेमस भी है। और नेपाल की अगर बात करी जाए तो नेपाल में विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत माउंट एवरेस्ट स्थित है, जिसे नेपाल में सागर माथा नाम से जाना जाता है। और लुम्बिनी वन भी जो भगवान बुद्ध का जन्म स्थल भी है वो भी हमारा नेपाल में ही है। नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में भारत की पहली विश्व टेबल टेनिस प्रतियोगिता का आयोजन किस राज्य में किया जाएगा? तो पहली बार हो रहा है भारत में और विश्व टेबल टेनिस प्रतियोगिता का आयोजन हो रहा है ये पहली बार, और ये किया जाएगा गोवा राज्य में, यानी ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। और गोवा की राजधानी है पणजी, और पणजी अगर देखा जाए तो ये 1961 1961 तक पुर्तगालियों के अंडर में था। फिर उन्नीस सौ सतासी में इसे अलग करके एक नया राज्य बना दिया गया, जिसके लिए हमारे संविधान में छप्पनवां संविधान संशोधन अधिनियम हुआ। और गोवा की बात चल रही है तो गोवा में अगर देखा जाए तो ये जो टेबल टेनिस प्रतियोगिता है ये श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियम में आयोजित की जाएगी। और गोवा में एक फेस्टिवल मनाया जाता है सिग्मो महोत्सव, तो ये गोवा का ही है। गोवा के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं प्रमोद सावंत। और गोवा की विधानसभा में 40 सीटें हैं। और अभी हाल ही में जीएसटी संग्रहालय का जो मुख्यालय खोला गया वो भी गोवा में। हर घर जल प्रमाणित राज्य अगर कोई है तो वो भी गोवा है। इसके अलावा अगर बात करी जाए तो भारत का पहला रेबीज़ मुक्त राज्य भी गोवा है। इसके अलावा अगर बात करें तो टेबल टेनिस के दो खिलाड़ियों का नाम आपको याद रखना है, एक तो मानिका बत्रा और दूसरा नाम अगर देखा जाए तो शरद कमल, जिन्हें अभी सबसे ज़्यादा मेडल भी मिले थे। और शरद कमल को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार भी दिया जा रहा है, जो कि भारत का सबसे बड़ा स्पोर्ट्स का अवार्ड है। तो ये सभी इंपॉर्टेंट बातें आपको गोवा और टेबल टेनिस से रिलेटेड याद रखनी है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, लद्दाखी नववर्ष को किस नाम से आयोजित किया जाता है? तो लद्दाख में एक नववर्ष मनाया जाता है जो 25 दिसंबर से मनाया जाता है और ये जो महोत्सव मनाया जाता है ये लोसर महोत्सव के नाम से मनाया जाता है। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है और ये महोत्सव लगभग पंद्रह दिन तक चलता है और ये लद्दाख का नववर्ष कहा जाता है। इसके अलावा हेमिस अगर बात आती है तो हेमिस यहाँ का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान भी है और हेमिस एक मठ भी है और उसी मठ में हेमिस महोत्सव मनाया जाता है। और दूसरा अगर हम बात करें स्पूतिक गस्टर, तो इसको मुखौटा फेस्टिवल भी कहा जाता है, स्पूतिक गस्टर फेस्टिवल को। इसके अलावा अगर बात आती है लद्दाख की, तो विश्व भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान लद्दाख में स्थित है, हेमिस राष्ट्रीय उद्यान। और इसके अलावा अगर हम देखें तो जो लद्दाख है, तो लद्दाख इस समय भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित राज्य भी है। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, भारत की एकमात्र महिला खिलाड़ी जिनका नाम फोर्ब्स की सूची में सबसे अधिक फीस लेने वाली दुनिया की 25 शीर्ष महिला खिलाड़ियों में शामिल हुआ है, तो ये नाम है पीवी सिंधु का, यानी ऑप्शन ए इसका हमारा राइट आंसर है। और ये हैदराबाद तमिल में रह, हैदराबाद तेलंगाना की रहने वाली हैं और कॉमनवेल्थ गेम्स में इन्होंने अभी हाल ही में गोल्ड मेडल भी जीता था। अब फोर्ब्स की सूची की बात चल रही है तो आपको पहला नाम भी याद रखना है, पहली महिला अगर कोई है तो वो है नाओमी ओसाका। तो नाओमी ओसाका का नाम याद रखना है और ये कहाँ की है? जापान की। और दूसरे नंबर पर अगर नाम आपको याद रखना है तो सेरेना विलियम्स का नाम याद रखना है, तो सेरेना विलियम्स दूसरे नंबर पर है। तो पहला नाम नाओमी ओसाका, दूसरा नाम सेरेना विलियम्स और तीसरा अगर देखा जाए तो ये थर्ड नंबर पर तो नहीं है, ये है बारहवें नंबर पे पीवी सिंधु। और पीवी सिंधु ने रियो ओलंपिक में सिल्वर मेडल जीता था, टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक जीता था, सिंगापुर ओपन और स्विस ओपन और सैयद मोदी ओपन को भी इन्होंने ही जीता था और अभी हाल ही में कॉमनवेल्थ गेम में भी इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। तो ये सभी बातें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2021-22 किसे प्रदान किया गया? तो ये पुरस्कार जो दिया जाता है वो रविंद्रनाथ टैगोर की याद में दिया जाता है और भारत में साहित्य का नोबेल पुरस्कार सबसे पहले अगर किसी को मिला था तो रविंद्रनाथ टैगोर जी को ही मिला था। इनकी एक रचना थी गीतांजलि और उसी रचना के लिए 1913 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। और अब इन्हीं के नाम पे रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार जो मिला है 21-22 का, ये इन तीनों व्यक्तियों को मिला है, सुदीप सेन, शोभना कुमार और सुजय के रॉय। तो इन तीनों व्यक्तियों को, सुदीप सेन, शोभना कुमार और सुजय के रॉय को इनका रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार मिला है। तो ये आपको याद रखना है, इन्हीं के नाम पे ये पुरस्कार दिया गया। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में पहला वीर बाल दिवस कब मनाया गया? तो पहला मनाया जा रहा है तो पहले बड़ा ही इंपॉर्टेंट होता है और ये मनाया गया 26 दिसंबर, यानी ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। और ये अगर देखा जाए तो ये जो मनाया जाता है वीर बाल दिवस, ये गोविंद, गुरु गोविंद सिंह जी थे सिखों के अंतिम गुरु, उन्हीं के जो दो पुत्र थे साहिबाद और फतेह सिंह, तो उन्हीं के शहीदी दिवस के रूप में मनाया जाता है वीर बाल दिवस और ये पहली बार मनाया जा रहा है तो ये 26 दिसंबर को। अब गुरु गोविंद सिंह जी सिखों के अंतिम गुरु थे, दसवें गुरु थे और इन्होंने ही खालसा पंथ की भी स्थापना करी थी। खालसा पंथ की स्थापना इनके द्वारा 1699 में वैसाखी के दिन की गई थी। और इसके अलावा अगर हम बात करें कि सिखों के पहले गुरु अगर कोई थे तो पहले गुरु थे गुरु नानक देव। तो ये सभी बातें आपको याद रखनी है। इसके अलावा 23 दिसंबर को अन्नदाता दिवस या किसान दिवस, 24 दिसंबर को आपका उपभोक्ता दिवस, 25 दिसंबर को आपका सुशासन दिवस। तो ये सभी, और इससे पहले अगर आप 22 दिसंबर को देखें तो गणित दिवस मनाया जाता है। तो ये सभी आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट है हमारा, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र नई दिल्ली का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र नई दिल्ली का अध्यक्ष ये चुना गया है हेमंत गुप्ता को। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। और ये वही व्यक्ति हैं जिन्होंने कर्नाटक हिजाब केस में अपना फैसला दिया था और ये सुप्रीम कोर्ट के सेवानिवृत्त जज हैं जिन्हें अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र नई दिल्ली का नया अध्यक्ष बनाया गया। इसके अलावा डी वाई चंद्रचूड़ यानी धनंजय वाई चंद्रचूड़ ये भारत के पचासवें सी जे आई हैं, तो इनका नाम भी आपको याद रखना है, पचासवें नंबर के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। इनसे पहले उनचासवें नंबर के थे जस्टिस यू यू ललित यानी उदय उमेश ललित, ये उनचासवें नंबर के थे। और इनसे पहले अगर हम बात करें एन वी रमन्ना, तो ये इस समय वर्तमान में भारत के महान्यायवादी हैं, तो इनका नाम भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है 24 दिसंबर को, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अभी हमने देखा 22 दिसंबर को मैथ यानी गणित दिवस, 23 दिसंबर को किसान या फिर अन्नदाता दिवस, 25 दिसंबर को सुशासन दिवस और 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस। तो ये सभी इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। तो ये कन्फ्यूजन पैदा करते हैं थोड़ा सा अगर देखा जाए, जैसे अगर बात आती है हमारा दुग्ध दिवस की अगर हम बात करें तो विश्व दुग्ध दिवस मनाया जाता है 1 जून को, जबकि राष्ट्रीय दुग्ध दिवस मनाया जाता है 26 नवंबर को।
विश्व युवा दिवस जो मनाया जाता है वो 12 अगस्त को मनाया जाता है और राष्ट्रीय युवा दिवस 12 जनवरी को मनाया जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट वाले दिवस हैं जो आपको सभी याद रखने हैं, क्योंकि यहाँ पर राष्ट्रीय उपभोक्ता की बात चल रही है, ऐसी पूछ लेता है विश्व उपभोक्ता, तो विश्व उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है 15 मार्च को, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में पहला रोहिणी नैयर पुरस्कार 2022 किसे प्रदान किया गया है? तो ये जो पुरस्कार है ये नागालैंड के एक व्यक्ति हैं सेथरिचम संगतम, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। ये पुरस्कार इन्हें दिया गया, सेथरिचम संगतम को दिया गया और ये नागालैंड के रहने वाले हैं। तो इनकी एक संस्था एनजीओ है बेटर लाइफ फाउंडेशन, जो ग्रामीण आजीविका को बढ़ावा देने का कार्य करती है। और ये अगर हम बात करें, इसमें एक नाम आया रोहिणी नैयर, तो ये वो व्यक्ति हैं जिन्होंने भारत में मनरेगा की शुरुआत करी थी। तो मनरेगा शुरू करने का अगर श्रेय किसी व्यक्ति को जाता है तो वो रोहिणी नैयर को ही जाता है। और उसी तर्ज पर ही नागालैंड के सेठ रिचम संगतम ने बेटर लाइफ फाउंडेशन के तहत ग्रामीण आजीविका को बढ़ावा देने का काम किया है। और अगर हम बात करें नरेगा की, तो नरेगा आया था 2005 में और इसको जो ऑथराइज हुआ था तो 2006 से। इसके अलावा इसका नाम चेंज हो गया था मनरेगा, तो मनरेगा ये हुआ था 2 अक्टूबर 2009 को। इसी प्रकार से इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना जो चल रही है वो राजस्थान राज्य ने भी चलाई है और बाकी नरेगा और मनरेगा ये पूरे भारत में चल रहा है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में भारत के राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में चिल्लई कला की शुरुआत हुई है। तो ये जो शुरुआत हुई है ये जम्मू कश्मीर में इसकी शुरुआत हुई है, यानी ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। और ये जो चिल्लई कला है तो ये अगर देखा जाए जब कड़ाके की ठंड पड़नी शुरू होती है 21 दिसंबर के बाद में, तो 21 दिसंबर के बाद जब कड़ाके की ठंड पड़ती है और टेम्परेचर जो होता है तापमान माइनस में चला जाता है, तो इसी कारण जो 40 दिन का चिल्लई कला मनाया जाता है। और जब चिल्लई कला समाप्त हो जाता है तो उसके बाद थोड़ा मौसम कम ठंडा होता है तो होता है चिल्लई खुर्द जो कि 20 दिन का होता है। उसके बाद में जब नॉर्मल मौसम होता है तो वो होता है चिल्लई बच्चा जो कि 10 दिन का मौसम होता है। तो ये चिल्लई कला जो है ये जम्मू कश्मीर का एक त्यौहार है जो ठंड में मनाया जाता है। तो ये सभी थे हमारे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और उनके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। साथ ही गाइस आप हमारी आज की वीडियो इसका आप हमारे telegram ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, इसका लिंक आपको यहाँ भी मिल जाएगा। साथ ही आप हमारे इंस्टाग्राम ग्रुप या Whatsapp Group से भी जुड़ सकते हैं, इनके लिंक दे रखे हैं। और गाइस वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you guys, thanks for watching.